सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज दिन है गुरुवार और आज दिनांक है 20 जनवरी 2022। आज हम एक और नया संयुक्त अक्षर करने वाले हैं, ज्ञ। हमने क्ष क्षत्रिय लिखना सीखा, त्र त्रिशूल लिखना सीखा। आज हम एक और संयुक्त अक्षर लिख रहे हैं, ज्ञ। संयुक्त अक्षर क्या होता है? जब हम दो वर्णों को मिलाकर एक व्यंजन बनाते हैं उसको बोलते हैं संयुक्त अक्षर। देखो जोड़ है ना यहाँ पे, किसको जोड़ के हमारा ज्ञ व्यंजन बनता है? ये आधा ज है और ये है ञ। जब इन दोनों वर्णों को हम जोड़ते हैं, व्यंजनों को जोड़ते हैं, तो हमारे पास एक नया व्यंजन बन के आता है ज्ञ। ज्ञ से ज्ञानी भी होता है, जिसको बहुत ज्यादा ज्ञान होता है, नॉलेज होता है, उसको बोलते हैं ज्ञानी। और ये देखो य ज्ञ, यज्ञ। यज्ञ क्या होता है? हवन कुंड होता है, है ना, जहाँ पर बहुत सारे साधु जो हैं ऐसे आग जलाकर हवन करते हैं, उसको बोलते हैं यज्ञ करना। ओके, यज्ञ, ये भी शब्द के आखिर में यूज होता है। Now children let's see कैसे लिखना है। ये बहुत इजी है। पहले आप स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे, जो सेंटर की ब्लू लाइंस होती हैं उनमें हम व्यंजन बनाएं, बनाएंगे। पहले आप स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर आप सेंटर ब्लू लाइन से एक स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करेंगे, then make a C curve और यहाँ पे एक टेल बनाएंगे जो आपकी थर्ड ब्लू लाइन तक फिनिश होगी, और ऊपर आप एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ये है आपकी ज्ञ की फॉर्मेशन। फिर से देखिए एक बार कैसे बनाना है। स्टैंडिंग लाइन मीन्स खड़ी रेखा बनानी है, फिर आप स्लीपिंग लाइन बनाएंगे, लेटी हुई रेखा बनाएंगे, फिर थोड़ा सा वापस आके सी कर्व बनाएंगे children, and a tail. Okay, ऐसे बनाना है और ऊपर आप लाइन ड्रॉ करेंगे। ज्ञ, इसको आप जल्दी जल्दी लिखेंगे तो बहुत जल्दी जल्दी बनेगा children. Standing line, make a sleeping line and turn like this. ज्ञ से ज्ञानी, यज्ञ। ओके, सो ऐसे आप बनाएंगे ज्ञ की formation. So dear children, do your worksheet neat and clean. पूरा पेज आप लिखेंगे सुंदर सुंदर और फिर मैम को अपनी वर्कशीट सेंड करेंगे। ज्ञ से ज्ञानी।